विप्रवर पुष्कर की यमलोक से अनेक नारकीय जीवों को निकालकर लाने की कथा। पुष्कर एक स्थान ही नहीं, एक व्यक्ति भी थे। जानते हैं आगे क्या हुआ? वशिष्ठ जी कहते हैं, राजन, माघ स्नान और उपवास आदि महान पुण्य करने वाले मनुष्य इसी प्रकार दिव्य लोकों में आते जाते रहते हैं। पुण्य ही सर्वत्र आने जाने में कारण है। पूर्व काल में विप्रवर पुष्कर भी यमलोक में गए थे और वहां बहुत से नारकीय जीवों को नरक से निकालकर फिर यहीं आ पूर्ववत अपने घर में रहने लगे। त्रेता युग में जब भगवान श्री रामचंद्र जी राज्य करते थे, तभी एक समय किसी ब्राह्मण का पुत्र मरकर यमलोक में गया और पुनः वह जी उठा। क्या ये बात तुमने नहीं सुनी है? देवकी नंदन श्री कृष्ण ने अपने गुरु सांदीपनि के पुत्र को, जिसे बहुत दिन पहले ही ग्रह ने अपना ग्रास बना लिया था, पुनः यमलोक से ले आकर गुरु को अर्पण किया था। इसी प्रकार और भी कई मनुष्य यमलोक से लौट आए हैं। इस विषय में संदेह नहीं करना चाहिए। अच्छा बताओ, अब और क्या सुनना चाहते हो? दिलीप ने पूछा, मुने, पुष्कर नामक श्रेष्ठ ब्राह्मण कहाँ के रहने वाले थे? वे कैसे यमलोक में आए और किस प्रकार उन्होंने नरक से पापियों का उद्धार किया? वशिष्ठ जी बोले, राजन, मैं महात्मा पुष्कर के चरित्र का वर्णन करता हूँ। वह सब पापों का नाश करने वाला है। तुम सावधान होकर सुनो। बुद्धिमान पुष्कर नंदीग्राम के निवासी थे। वे सदा अपने धर्म के अनुष्ठान में लगे रहने वाले और सब प्राणियों के हितैषी थे। सदा माघ स्नान और स्व अध्याय में तत्पर रहते तथा समय पर अनन्य भाव से श्री Vishnu की आराधना किया करते थे। महायोगी पुष्कर अपने कुटुंब के साथ रहते और नित्य अग्निहोत्र करते थे। राजन, वे अप्रेमय हरि Vishnu, कृष्ण, दामोदर, अच्युत, गोविंद, अनंत, देवेश्वर इत्यादि रूप से केवल भगवत नामों का कीर्तन करते थे। महामते, देवता का आराधन छोड़कर और किसी काम में उन ब्राह्मण देवता का मन स्वप्न में भी नहीं लगता था। एक दिन सूर्यनंदन यमराज ने अपने भयंकर दूतों को आज्ञा दी, जाओ, नंदीग्राम निवासी पुष्कर नामक ब्राह्मण को यहाँ पकड़ ले आओ। यह आदेश सुनकर और यमराज के बताए हुए पुष्कर को ना पहचान कर वे उन महात्मा पुष्कर को ही यमलोक में पकड़ लाए। ब्राह्मण पुष्कर को आते देख यमराज मन ही मन भयभीत हो गए और आसन से उठकर खड़े हो गए। फिर मुनि को आसन पर बिठाकर उन्होंने दूतों को फटकारा। तुम लोगों ने यह क्या किया? मैंने तो दूसरे पुष्कर को लाने के लिए कहा था। तुम लोगों के कितने पापपूर्ण विचार हैं। भला इन सब धर्मों के ज्ञाता, विशेषतः भगवान विष्णु के भक्त, सदा माघ स्नान करने वाले और उपवास परायण महात्मा पुरुष को यहाँ मेरे समीप क्यों ले आए? दूतों को इस प्रकार डांट लगाकर प्रेतराज यम ने पुष्कर से कहा, ब्राह्मण, तुम्हारे पुत्र और स्त्री आदि सब बांधव बहुत व्याकुल होकर रो रहे हैं, अतः तुम भी अभी जाओ। तब पुष्कर ने यम से कहा, भगवान, जहाँ पापी पुरुष यातनामय शरीर धारण करके कष्ट भोगते हैं, उन सब नरकों को मैं देखना चाहता हूँ। यह सुनकर सूर्यकुमार यम ने पुष्कर को सैकड़ों और हज़ारों नरक दिखला दिए। पुष्कर ने देखा, पापी जीव नरकों में पड़कर बड़ा कष्ट भोगते हैं। कोई शूली पर चढ़े हुए हैं, किन्हीं को व्याघ्र खा रहा है, जिससे वे अत्यंत दुखित हैं। कोई तपी हुई बालू पर जल रहे हैं, किन्हीं को कीड़े खा रहे हैं, कोई जलते हुए घड़े में डाल दिए गए हैं, कोई कीड़ों से पीड़ित हैं, कोई असी पत्र वन में दौड़ रहे हैं, जिससे उनके अंग छिन्न भिन्न हो गए हैं। किन्हीं को आरों से चीरा जा रहा है, कोई कुल्हाड़े से काटे जाते हैं, किन्हीं की खारी कीचड़ में कष्ट भोगना पड़ता है, किन्हीं को सुई चुभो चुभो कर गिराया जाता है और कोई सर्दी से पीड़ित हो रहे हैं। उनको तथा अन्य जीवों को नरक में पड़कर यातना भोगते देख पुष्कर को बड़ा दुख हुआ। वे उनसे बोले, क्या आप लोगों ने पूर्व जन्म में कोई पुण्य नहीं किया जिससे यहाँ यातना में पड़कर आप सदा दुख भोगते हैं? नरक के जीवों ने कहा, विप्रवर, हमने पृथ्वी पर कोई पुण्य नहीं किया था, इसी से इस यातना में पड़कर जलते और बहुत कष्ट उठाते हैं। हमने पराई स्त्रियों से अनुराग किया, दूसरे के धन चुराया, अन्य जीवों की हिंसा की, बिना अपराध ही दूसरों पर लांछन लगाए, ब्राह्मणों की निंदा की और जिनके भरण पोषण का भार अपने ऊपर था, उनके भोजन किए बिना ही हम सबसे पहले भोजन कर लेते थे।
इन्हीं सब पापों के कारण हम लोग इस नरकाग्नि में दग्ध हो रहे हैं। प्यासी गौएँ जब जल की ओर दौड़ती हुई जाती तो हम सदा उनके पानी पीने में विघ्न डाल दिया करते थे। गौ को कभी खिलाते पिलाते नहीं थे तो भी उनका दूध दोहकर पेट पालने में लगे रहते थे। याचकों को दान देने में लगे हुए धार्मिक पुरुषों के कार्य में रोड़े अटकाया करते थे। अपनी स्त्रियों को त्याग दिया था, व्रत से भ्रष्ट हो गए थे। दूसरे के अन्न में ही सदा रुचि रखते थे। पर्वों पर भी स्त्रियों के साथ रमण करते थे। ब्राह्मणों को देने की प्रतिज्ञा करके भी लोभवश उन्हें दान नहीं दिया। हम धरोहर हड़प लेते थे, मित्रों से द्रोह करते तथा झूठी गवाही देते थे। इन्हीं सब पापों के कारण आज हम दग्ध हो रहे हैं। पुष्कर ने कहा, क्या आप लोगों ने भगवान जनार्दन का एक बार भी पूजन नहीं किया? इसी से आप ऐसी भयानक दशा को पहुँचे हैं, जिन्होंने समस्त लोगों के स्वामी भगवान पुरुषोत्तम का पूजन किया है। उन मनुष्यों का मोक्ष तक हो सकता है, फिर पाप क्षय की तो बात ही क्या है। प्राय आप लोगों ने श्री पुरुषोत्तम के चरणों में मस्तक नहीं झुकाया है, इसी से आपको इस अत्यंत भयंकर नरक की प्राप्ति हुई है। अब यहाँ हाहाकार करने से क्या लाभ? निरंतर भगवान श्रीहरि का स्मरण कीजिए। वे श्री Vishnu समस्त पापों का नाश करने वाले हैं। मैं भी यहाँ जगदीश्वर के नामों का कीर्तन करता हूँ। वे नाम निश्चय ही आपका कल्याण करेंगे। नरक के जीवों ने कहा, ब्राह्मण, हमारा अंतःकरण अपवित्र है, हम अपने पाप से संतप्त हैं। ऐसे समय में आपके शरीर को छूकर बहने वाली वायु हमें परम आनंद प्रदान करती है। धर्मात्मा, आप कुछ देर तक यहाँ ठहरिए, जिससे हम दुखी जीवों को क्षण भर भी तो सुख मिल सके। ब्राह्मण, आपके दर्शन से भी हमें बड़ा संतोष होता है। अहो, हम पापी जीवों पर भी आपकी कितनी दया है। यमराज ने कहा, धर्म के ज्ञाता पुष्कर, तुमने नरक देख लिया है, अब जाओ, तुम्हारी पत्नी दुख और शोक में डूबकर रो रही है। पुष्कर बोले, भगवान, जब तक इन दुखी जीवों की आवाज कानों में पड़ती है तब तक कैसे जाऊँ? जाने पर भी वहाँ मुझे क्या सुख मिलेगा? आपके किंकरों की मार खाकर जो आग के ढेर में गिर रहे हैं, उन नारकीय जीवों की यह दिन रात की पुकार सुनिए। कितने ही जीवों के मुख से निकली हुई यह ध्वनि सुनाई देती है, हाय मुझे बचाओ, मेरी रक्षा करो, रक्षा करो।
समस्त भूतों के आत्मा और सबके ईश्वर सर्वव्यापी श्रीहरि की मैं नित्य आराधना करता हूँ। इस सत्य के प्रभाव से नारकीय जीव तत्काल मुक्त हो जाएँ। भगवान विष्णु सब में स्थित है और सब कुछ भगवान विष्णु में स्थित है। इस सत्य से नारकीय जीवों का तुरंत कलेश से छुटकारा हो जाए। हे Vishnu, हे अच्युत, हे जगन्नाथ, हे हरे, हे Vishnu, हे जनार्दन, यहाँ नरक के भीतर यातना में पड़े हुए इन सब जीवों की रक्षा कीजिए। पुष्कर के द्वारा उच्चारित भगवान के नाम सुनकर वहाँ नरक में पड़े हुए सभी पापी तत्काल उससे छुटकारा पा गए। वे सब बड़ी प्रसन्नता के साथ पुष्कर से बोले, ब्राह्मण, हम नरक से मुक्त हो गए। इससे संसार में आपकी अनुपम कीर्ति का विस्तार हो। यमराज को भी इस घटना से बड़ा विस्मय हुआ। वे पुष्कर के पास जा प्रसन्नचित होकर वरदान के द्वारा उन्हें संतुष्ट करने लगे। वे बोले, धर्मात्मन, तुम पृथ्वी पर जाकर सदा वहीं रहो। तुम्हें और तुम्हारे सुहृदों को भी मुझसे कोई भय नहीं है। जो मनुष्य तुम्हारे महात्म्य का प्रतिदिन स्मरण करेगा, उसे मेरी कृपा से अपमृत्यु का भय नहीं होगा। वशिष्ठ जी कहते हैं, यमराज के यूँ कहने पर पुष्कर पृथ्वी पर लौट आए और यहाँ पूर्वतः स्वस्थ हो भगवान मधुसूदन की पूजा करते हुए रहने लगे। राजन, मेरे द्वारा कहे हुए महात्मा पुष्कर के इस महात्म्य को जो सुनता है, उसके सारे पापों का नाश हो जाता है। भगवान विष्णु का नाम कीर्तन करने से जिस प्रकार नरक से भी छुटकारा मिल जाता है, वह प्रसंग मैंने तुम्हें सुना दिया। आदि पुरुष परमात्मा के नामों की थोड़ी सी भी स्मृति संचित पापों की राशि का तत्काल नाश कर देती है। यह बात प्रत्यक्ष देखी गई है। फिर इन जनार्दन के नामों का भलीभांति कीर्तन करने पर उत्तम फल की प्राप्ति होगी। इसके लिए तो कहना ही क्या है। राजा दिलीप बोले, मुने, मेरे प्रश्नों के उत्तर में आपने बड़ी विचित्र बात सुनाई। अब संसार के हित के लिए महात्मा मृगशृंग के शेष चरित्र का वर्णन कीजिए, क्योंकि उनके समान संत पुरुष स्पर्श, बातचीत और दर्शन करने से क्या शरण में जाने से सारे पापों का नाश कर डालते हैं। वशिष्ठ जी कहते हैं, राजन, ब्रह्मचारी मृगशृंग ने गुरुकुल में रहकर संपूर्ण वेदों और दर्शनों का यथावत अध्ययन किया।
फिर गुरु की बताई हुई दक्षिणा दे समावर्तन की विधि पूरी करके शुद्ध चित्त होने पर उन्हें गुरु ने घर जाने की आज्ञा दी। घर आने पर कुछ मुनि के उस पुत्र को उच्चथय ने अपनी पुत्री देने का विचार किया तथा मुनीश्वर मृगशृंग ने पहले जिसे मन ही मन वरण कर लिया था, उस उच्चथय पुत्री सुव्रता के साथ विवाह करने की इच्छा की। इसके बाद उन्होंने महर्षि वेदव्यास जी की आज्ञा से सुव्रता तथा उसकी तीन सखियों, कमला, विमला और सुरसा का पाणी ग्रहण किया। श्रुति कहती है, ब्राह्मणों के लिए ब्राह्म विवाह सबसे उत्तम है, इसलिए मुनि ने उन चारों कन्याओं को ब्राह्म विवाह की रीति से ग्रहण किया। इस प्रकार विवाह हो जाने पर मुनिवर वत्स ने समस्त ऋषियों को मस्तक झुकाया तथा वे मुनीश्वर भी वर वधु को आशीर्वाद दे उनसे पूछकर अपनी अपनी कुटी में चले गए। राजा दिलीप ने कहा, गुरुदेव वशिष्ठ जी, चारों वर्णों के विवाह कितने प्रकार के माने गए हैं? यह बात यदि गोपनीय ना हो तो मुझे भी बताइए। वशिष्ठ जी बोले, राजन सुनो, मैं क्रमशः तुमसे सभी विवाहों का वर्णन करता हूँ। विवाह आठ प्रकार के हैं। बाम, दैव, आर्ष, प्रजापत्य, आसुर, गांधर्व, राक्षस और पैशाच। जहां वर को बुलाकर वस्त्र और आभूषणों से विभूषित कन्या का विधिपूर्वक दान किया जाता है, वह ब्राह्म विवाह कहलाता है। ऐसे विवाह से उत्पन्न होने वाला पुत्र 21 पीढ़ियों का उद्धार करता है। यज्ञ करने के लिए ऋत्विजों को जो कन्या दी जाती है वह दैव विवाह है। उससे उत्पन्न होने वाला पुत्र चौदह पीढ़ियों का उद्धार करता है। वर से दो बैल लेकर जो कन्या का दान किया जाता है वह आर्ष विवाह है। उससे उत्पन्न हुआ पुत्र छह पीढ़ियों का उद्धार करता है। दोनों एक साथ रहकर धर्म का आचरण करें, यूं कहकर जो किसी मांगने वाले पुरुष को कन्या दी जाती है वह प्रजापत्य विवाह कहलाता है। उससे उत्पन्न हुआ पुत्र भी छह पीढ़ियों का उद्धार करता है। ये चार विवाह ब्राह्मणों के लिए धर्मानुकूल माने गए हैं। जहां धन से कन्या को खरीदकर विवाह किया जाता है वह आसुर विवाह है। वर और कन्या में परस्पर मैत्री के कारण जो विवाह संबंध स्थापित किया जाता है उसका नाम गांधर्व विवाह है। बलपूर्वक कन्या को हर लाना राक्षस विवाह है। सत्पुरुषों ने इसकी निंदा की है। छलपूर्वक कन्या का अपहरण करके किए जाने वाले विवाह को पैशाच कहते हैं। वह बहुत ही घृणित है। समान वर्ण की कन्याओं के साथ विवाह काल में उनका हाथ अपने हाथ में लेना चाहिए, यही विधि है।
धर्मानुकूल विवाहों से सौ वर्ष तक जीवित रहने वाली धार्मिक संतान उत्पन्न होती है तथा अधर्ममय विवाह से जिनकी उत्पत्ति होती है, वे भाग्यहीन, निर्धन और थोड़ी आयु वाले होते हैं। अतः ब्राह्मणों के लिए ब्राह्म विवाह ही श्रेष्ठ है। इस प्रकार मुनीश्वर मृगशृंग विधि पूर्वक विवाह करके वेदोक्त मार्ग से भलीभांति गृहस्थ धर्म का पालन करने लगे। उनकी गृहस्थी के समान दूसरी किसी की गृहस्थी ना कभी हुई थी, ना होगी। सुव्रता, कमला, विमला और सुरसा, ये चारों पत्नियाँ पातिव्रत्य धर्म में तत्पर हो सदा पति की सेवा में लगी रहती थी। उनके सतित्व की कहीं तुलना नहीं थी। इस प्रकार वे धर्मात्मा मुनि उन धर्म पत्नियों के साथ रहकर भलीभांति धर्म का अनुष्ठान करने लगे। राजा दिलीप ने कहा, मुनिवर, पातिव्रता का क्या लक्षण है? तथा गृहस्थ आश्रम का भी क्या लक्षण है? मैं इस बात को जानना चाहता हूँ। कृपा बताइए। वशिष्ठ जी बोले, राजन, सुनो, मैं गृहस्थ आश्रम का लक्षण बतलाता हूँ। सदाचार का पालन करने वाला पुरुष दोनों लोग जीत लेता है। ब्राह्म मुहूर्त में शयन से उठकर पहले धर्म और अर्थ का चिंतन करें, फिर अर्थोपार्जन में होने वाले शारीरिक क्लेश पर विचार करके मन ही मन परमेश्वर का स्मरण करें। धनुष से छूटने पर एक बाण जितनी दूर तक जाता है, उतनी दूर की भूमि लांघ कर घर से दूर नैऋत्य कोण की ओर जाएँ और वहाँ मल मूत्र का त्याग करें। दिन को और संध्या के समय कान पर जनेऊ चढ़ाकर उत्तर की ओर मुख करके शौच के लिए बैठना चाहिए और रात्रि में दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके मलमूत्र का त्याग करना चाहिए। मल त्याग के समय भूमि को तिनके से ढक दें और अपने मस्तक पर वस्त्र डालकर यत्नपूर्वक मौन रहें। ना तो थूकें और ना ऊपर को सांस ही खींचें। शौच के स्थान पर अधिक देर तक ना रुकें। मल की ओर दृष्टिपात न करें। अपने चिन्ह को हाथ से पकड़े हुए उठें और अन्यत्र जाकर आलस्य से रहित हो गुदा और लिंग को अच्छी तरह धो डालें। किनारे की मिट्टी लेकर उसे इस प्रकार अंगों की शुद्धि करें जिससे मल की दुर्गंध और लेप दूर हो जाए। किसी पवित्र तीर्थ में शौच की क्रिया, गुदा आदि धोना ना करें। यदि करना हो तो किसी पात्र में जल निकालकर उससे अलग जाकर शौच कर्म करें। लिंग में एक बार, गुदा में पाँच बार तथा बाएँ हाथ में दस बार मिट्टी लगाएँ। दोनों पैरों में पांच पांच बार मिट्टी लगाकर धोएँ।
इस प्रकार शौच करके मिट्टी और जल से हाथ पैर धोकर चोटी बांध लें और दो बार आचमन करें। आचमन के समय हाथ घुटनों के भीतर होना चाहिए। पवित्र स्थान में उत्तर या पूरब की ओर मुंह करके हाथ में पवित्री धारण किए आचमन करना चाहिए। इससे पवित्री जूठी नहीं होती। यदि पवित्री पहने हुए भोजन कर लें तो वह अवश्य जूठी हो जाएगी, उसको त्याग देना चाहिए। तदनंतर उठकर दोनों नेत्र धो डालें और दंत धावन करें। इस प्रकार निम्नांकित मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। आयुर्बलम यशो वर्चः प्रजा पशु वसूनि च महाप्रज्ञां च मेधां च त्वं नो देहि वनस्पतये। अर्थात वनस्पते, आप हमें आयु, बल, यश, तेज, संतान, पशु, धन, वेदाध्ययन की बुद्धि तथा धारणा शक्ति प्रदान करें। इस मंत्र का पाठ करके दातुन करें। दातुन कांटेदार या दूध वाले वृक्ष की होनी चाहिए। उसकी लंबाई बारह उंगली की हो और उसमें कोई छेद ना हो। मोटाई भी कनिष्ठ का उंगली के बराबर होनी चाहिए। रविवार को दातुन निषेध है। उस दिन बारह कुल्लों से मुख की शुद्धि होती है। तत्पश्चात आचमन करके शुद्ध हो विधि पूर्वक प्रातः स्नान करें। स्नान के बाद देवता और पितरों का तर्पण करें। फिर उठकर दो शुद्ध वस्त्र धारण करें। विज्ञ ब्राह्मण को उत्तरीय वस्त्र सदा ही धारण किए रहना चाहिए। आचमन के बाद भस्म के द्वारा ललाट में त्रिपुंड्र धारण करें अथवा गोपी चंदन घिसकर उधर्व पुंड्र तिलक लगाएं। तदनंतर संध्या वंदन आरंभ करके प्राणायाम करें। आपो ही ष्ठा आदि तीन ऋचाओं से कुशोदक द्वारा मार्जन करें। पूर्वोक्त ऋचाओं में से एक एक का प्रणव सहित उच्चारण करके जल सींचे। फिर सूर्यश्च इत्यादि मंत्र के द्वारा हाथों में जल लेकर उसे गायत्री से अभिमंत्रित करें और सूर्य की ओर मुंह करके खड़ा हो तीन बार ऊपर को वह जल फेंके। इस प्रकार सूर्य को अर्घ्यदान करना चाहिए। प्रातः काल की संध्या जब तारे दिखाई देते हों उसी समय विधि पूर्वक आरंभ करें। जब तक सूर्य का दर्शन न हो जाए तब तक गायत्री मंत्र का जप करते रहें। इसके बाद सविता देवता संबंधी पापहारी मंत्रों द्वारा हाथ जोड़कर सूर्योपस्थान करें। संध्या काल में गुरु के चरणों को तथा भूमि देवी को प्रणाम करें।
जो द्विज श्रद्धा और विधि के साथ प्रतिदिन संध्योपासन करता है, उसे तीनों लोकों में कुछ भी अप्राप्य नहीं। संध्या समाप्त होने पर आलस्य छोड़कर होम करें। कोई भी दिन खाली न जाने दें। प्रतिदिन कुछ न कुछ दान करें। यह दिन के प्रथम भाग का कृत्य बतलाया गया है। दूसरे भाग में वेदों का स्वाध्याय किया जाता है। समिधा, फूल और कुश आदि के संग्रह का भी यही समय है। दिन के तीसरे भाग में न्यायपूर्वक कुछ धन का उपार्जन करें। शरीर को कलेश दिए बिना देवेच्छा से जो उपलब्ध हो सके उतने का ही अर्जन करें। ब्राह्मण के छह कर्मों में से तीन कर्म उसकी जीविका के साधन हैं। यज्ञ कराना, वेद पढ़ाना और शुद्ध आचरण वाले यजमान से दान लेना, ये ही उसकी आजीविका के तीन कर्म हैं। दिन के चौथे भाग में पुनः स्नान करें। प्रातःकाल संध्या वंदन के पश्चात कुश के आसन पर बैठें और दोनों हाथ में कुश लें। अंजलि बांधकर ब्रह्म यज्ञ की पूर्ति के लिए यथाशक्ति स्वाध्याय करें। उस समय ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद के मंत्रों का जप करना चाहिए। फिर देवता, ऋषि और पितरों का तर्पण करें। देवताओं का तर्पण करते समय यज्ञोपवीत को बाएं कंधे पर रखें। ऋषि तर्पण के समय उसे गले में माला की भांति धारण करें और पितृतर्पण में जनेऊ को दाएं कंधे पर रखें। उन्हें क्रमशः देवतीर्थ, प्रजापति तीर्थ और पितृतीर्थ से ही जल देना चाहिए। इसके बाद संपूर्ण भूतों को जल दें। अर्थात मध्यान्ह काल में आपो ही ष्ठा इस मंत्र से अपने मस्तक को सींचकर आपह पुनंतु इस मंत्र से अभिमंत्रित किए हुए जल का आचमन करें। तत्पश्चात दोनों हाथों से जल लेकर गायत्री मंत्र पढ़ते हुए सूर्य को एक बार अर्घ्य दें। उसके बाद गायत्री का जप करें। गायत्री मंत्र द्वारा यथाशक्ति सूर्य का उपस्थान करके उनकी प्रदक्षिणा और नमस्कार के पश्चात आसन पर बैठें और जल के देवताओं को नमस्कार करके एकाग्रचित हो घर को जाएं। इस प्रकार जप यज्ञ के अनंतर देवताओं की पूजा करें। ब्राह्मण को सूर्य, दुर्गा, श्री Vishnu, गणेश तथा Shiva इन पांच देवताओं की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद पंच महायज्ञों का अनुष्ठान करें। फिर भूत बलि, काक बलि और कुकुर बलि आदि देते हुए निम्नांकित मंत्र का पाठ करें।
देवा मनुष्याः पशवो वयंसि सिद्धाश्च यक्ष नागः दैत्यसंगा प्रेताः पिशाचाः उरगा समस्ता ये च अन्नम इच्छन्ति मयात्र दत्तम। अर्थात देवता, मनुष्य, पशु, पक्षी, सिद्ध, यक्ष, नाग, दैत्य, प्रेत, पिशाच और सब प्रकार के सर्प जो मुझसे अन्न लेने की इच्छा रखते हों, वे यहाँ आकर मेरे दिए हुए अन्न को ग्रहण करें। यूँ कहकर सब प्राणियों के लिए पृथक पृथक बलि दे। तत्पश्चात विधि पूर्वक आचमन करके प्रसन्नचित होकर द्वार पर बैठे और बड़ी श्रद्धा के साथ किसी अतिथि के आने की प्रतीक्षा करें। गौदोहन काल तक प्रतीक्षा करने के बाद यदि भाग्यवश कोई अतिथि आ जाए तो यथाशक्ति अन्न और जल देकर देवता की भांति उसकी भक्तिपूर्वक पूजा करें। संन्यासी और ब्रह्मचारी को विधिपूर्वक सब व्यंजनों से युक्त रसोई में से जो अभी उपयोग में ना लाई गई हो, अन्न निकालकर भिक्षा दें। संन्यासी और ब्रह्मचारी, ये दोनों ही बनी हुई रसोई के स्वामी प्रधान अधिकारी हैं। संन्यासी के हाथ में पहले जल दें, फिर अन्न दें, उसके बाद पुनः जल दें। ऐसा करने से वह भिक्षा का अन्न मेरु के समान और जल समुद्र के तुल्य फल देने वाला होता है। जो मनुष्य संन्यासी को सत्कार पूर्वक भिक्षा देता है, उसे गौदान के समान पुण्य होता है। ऐसा भगवान यम का कथन है। माता पिता, गुरु, बंधु, गर्भिणी स्त्री, वृद्ध, बालक और आए हुए अतिथि जब भोजन कर लें, उसके बाद घर का मालिक गृहस्थ पुरुष लिपे पुते पवित्र स्थान में हाथ पैर धोकर बैठे और पूर्वाभिमुख होकर भोजन करे। भोजन करते समय वाणी को संयम में रखकर मौन रहें। दोनों हाथ पैर और मुख इन पाँचों को धोकर ही भोजन करना चाहिए। भोजन का पात्र उत्तम और शुद्ध होना चाहिए। अन्न की निंदा ना करते हुए भोजन करना उचित है। एक वस्त्र धारण करके अथवा फूटे हुए पात्र में भोजन ना करें। जो शुद्ध कांसे के बर्तन में अकेला ही भोजन करता है, उसकी आयु, बुद्धि, यश और बल इन चारों की वृद्धि होती है। घी, अन्न तथा सभी प्रकार के व्यंजन करछुल से ही परोसने चाहिए, हाथ से नहीं।
भोजन में से पहले कुछ अन्न निकालकर धर्मराज तथा चित्रगुप्त को बलि दे। फिर संपूर्ण भूतों के लिए अन्न देते हुए इस मंत्र का उच्चारण करें। यत्र कवचन संस्थानाम क्षुतृष्णोप हतात्मनाम भूतानाम तृप्तये अक्षयम इदम अस्तु यथा सुखम। जहां कहीं भी रहकर भूख प्यास से पीड़ित हुए प्राणियों की तृप्ति के लिए यह अन्न और जल प्रस्तुत है, यह उनके लिए सुखपूर्वक अक्षय तृप्ति का साधन हो। भोजन में मन लगाकर पहले मधुर रस ग्रहण करें, बीच में नमकीन और खट्टी वस्तुएं खाएं, उसके बाद कड़वे और तिक्त पदार्थों को ग्रहण करें। पहले रसदार चीजें खाएं, बीच में गरिष्ठ अन्न भोजन करें और अंत में पुनः द्रव पदार्थ ग्रहण करें। इससे मनुष्य कभी बल और आरोग्य से हीन नहीं होता। संन्यासी को आठ ग्रास, वनवासी को सोलह ग्रास, गृहस्थ को बत्तीस ग्रास भोजन करने चाहिए। ब्रह्मचारी के लिए ग्रासों की कोई नियत संख्या नहीं है। द्विज को उचित है कि वह शास्त्र विरुद्ध भक्ष्य भोज्यादि पदार्थों का सेवन न करे। सूखे और बासी अन्न को भोजन करने के योग्य नहीं बतलाया गया। भोजन के पश्चात शास्त्रोक्त विधि से आचमन करके एकाग्रचित हो हाथ और मुंह की शुद्धि करें। मिट्टी और जल से खूब मलमल कर धोएं। तदनंतर कुल्ला करके दांतों के भीतरी भाग का, उनकी संधियों का तिनके की सहायता से शोधन करें। फिर आचमन करके पात्र को हटा दें और कुछ भीगे हुए हाथ से मुख और नासिका का स्पर्श करें। हथेली से नाभि का स्पर्श करें। तत्पश्चात शुद्ध एवं शांतचित्त होकर आसन पर बैठें और अपने इष्ट देव का स्मरण करें। उसके बाद पुनः आचमन करके तांबुल भक्षण करें। भोजन करके बैठा हुआ पुरुष विश्राम के बाद कुछ देर तक ब्रह्म का चिंतन करे। दिन के छठे और सातवें भाग को सन्मार्ग आदि के अविरुद्ध उत्तम शास्त्र आदि के द्वारा मनोरंजन और इतिहास पुराणों का पाठ करके व्यतीत करें। आठवें भाग में जीविका के कार्य में संलग्न रहें। उसके बाद पुनः बाहर संध्या, साय संध्या का समय हो जाता है। जब सूर्य अस्ताचल के शिखर पर पहुंच जाए, तब हाथ पैर धोकर हाथ में कुश लें।
एकाग्रचित हो सायकालीन संध्योपासन करें। सूर्य के रहते रहते ही पश्चिम संध्या आरंभ करें। उस समय सूर्य का आधा मंडल ही अस्त होना चाहिए। प्राणायाम करके जल देवता संबंधी मंत्रों से मार्जन करें। सायकाल में अग्निश्च मां मन्युश्च इत्यादि मंत्र के द्वारा और प्रातः सूर्यश्च मां मन्युश्च इत्यादि मंत्र के द्वारा आचमन करें। साय संध्या में पश्चिमाभिमुख बैठकर मौन तथा एकाग्रचित हो रुद्राक्ष की माला लें। तारों के उदय होने तक प्रणव और व्याहृतियों सहित गायत्री मंत्र का जप करें। फिर वरुण देवता संबंधिनी ऋचाओं से सूर्योपस्थान करके प्रदक्षिणा करते हुए प्रत्येक दिशा और दिक्पाल को पृथक पृथक नमस्कार करें। इस प्रकार सायकाल की संध्योपासना करके अग्निहोत्र करने के पश्चात कुटुंब के अन्य लोगों के साथ भोजन करें। भोजन की मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए। भोजन के कुछ काल बाद शयन करें। सायकाल और प्रातः काल में भी बलि वैश्वदेव करना चाहिए। स्वयं भोजन ना करना हो तो भी बलि वैश्वदेव का अनुष्ठान सदा ही करें, अन्यथा पाप का भागी होना पड़ता है। यदि घर पर कोई अतिथि आ जाए तो गृहस्थ पुरुष अपनी शक्ति के अनुसार उसका यथोचित सत्कार करे। रात में भोजन के पश्चात हाथ पैर आदि धोकर गृहस्थ मनुष्य कोमल शैया पर सोने के लिए जाए। शैया पर तकिए का होना आवश्यक है। अपने घर में सोना हो तो पूर्व दिशा की ओर सराहना करें और ससुराल में सोना हो तो दक्षिण दिशा की ओर। परदेश में गया हुआ मनुष्य पश्चिम दिशा की ओर सिर करके सोए। उत्तर की ओर सिरहाना करके कभी नहीं सोना चाहिए। सोने के पहले रात्रि सूक्त का जप और सुखपूर्वक शयन करने वाले देवताओं का स्मरण करें। फिर एकाग्रचित होकर अविनाशी भगवान विष्णु को नमस्कार करके रात्रि में शयन करें। अगस्त्य, माधव, महाबली, मुचुकुंद, कपिल तथा आस्तिक मुनि ये पांचों सुखपूर्वक शयन करने वाले हैं। मांगलिक वस्तुओं से भरे हुए जलपूर्ण कलश को सिरहाने की ओर रखकर वरुण देवता संबंधी वैदिक मंत्रों से अपनी रक्षा करके सोएं। ऋतुकाल में पत्नी के साथ समागम करें। सदा अपनी स्त्री से ही अनुराग रखें। पत्नी के स्वीकार करने पर रति की इच्छा से उसके पास जाएं। पर्व के दिन उसका स्पर्श न करें। और रात्रि के पहले और पिछले प्रहर को वेदाभ्यास में व्यतीत करें और बीच के दोनों प्रहरों में शयन करें। ऐसा करने वाला पुरुष ब्रह्म स्वरूप हो जाता है।
ऊपर जो कुछ बतलाया गया है, वह सारा कर्म गृहस्थ को प्रतिदिन करना चाहिए। यही गृहस्थ आश्रम का लक्षण है। संपूर्ण वेदोक्त सदाचार से युक्त यह गृहस्थ आश्रम का लक्षण मैंने तुम्हें संक्षेप से बताया है। अब पतिव्रताओं के लक्षण सुनो। नमस्कार, मैं ABHA SHARMA JAWAS. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।